Hey everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग बनाने वाले हैं एकदम मार्केट जैसी matki fry recipe, जो कि खाने में तो टेस्टी है ही, इसी के साथ में आप इसको ब्रेकफास्ट में या फिर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमें मटकी बनाने के लिए प्याज चाहिए। तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को थोड़े बड़े साइज़ में कट कर कर ले लिया है। इसी के साथ में हमने यहाँ पर लिया है फ्रेश हरा धनिया, सात आठ लहसुन की कलियों को मैंने यहाँ पे बारीक कूट कर लिया है। और अभी हमें यहाँ पर लेनी है हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। तो याद रखिए, अगर आप ये मटकी बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप यहाँ पे हरी मिर्च को स्किप कीजिए। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर मटकी ली है, तो ये है ढाई सौ ग्राम जितनी। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो आपके हिसाब से। तो अभी हमें यहाँ पर कुछ मसाले लेने हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तड़का लगाने के लिए हमें यहाँ पर राई चाहिए। तो अभी हमने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखी है, जिसके अंदर कि हमें डालना है टू टेबल स्पून जितना ऑयल। तो matki fry के अंदर ऑयल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, इसलिए हमें इसके अंदर ऑयल थोड़ा ज़्यादा डालना है। और जैसे ही ये तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, वैसे ही हमें इसके अंदर डालनी है हाफ टी स्पून जितनी राई। और अभी हम राई को थोड़ा सा चटकने देंगे। जैसे ही राई हल्के से चटकने लगेगी, वैसे ही हम इसके अंदर डालेंगे जीरा। तो मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून जितना ही जीरा लिया है। तो फ्रेंड्स, अभी आप लोग देख सकते हो राई और जीरा अच्छी तरह से भुन चुके हैं। तो अभी हमें डालना है इसके अंदर प्याज। तो प्याज थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ कीजिए, इससे इसकी टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो अभी हम प्याज को एकदम लो फ्लेम पे भूनेंगे जब तक ये हल्का सा सॉफ्ट ना हो जाए। तो हमें इसको पूरी तरह से ब्राउन नहीं करना है, बस इसको हल्का सा सॉफ्ट कर कर लेना है। प्याज को भूनते हुए हमें दो मिनट हो चुके हैं और आप लोग देख सकते हो प्याज का हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका है। तो अभी हमें इसके अंदर ऐड करनी है हरी मिर्च। तो फ्रेंड्स, हम लोग इसके अंदर लाल मिर्च का भी इस्तेमाल करने वाले हैं, तो आप चाहो तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हो। तो अभी मैंने इसके अंदर लहसुन भी ऐड कर दिया है और अभी लहसुन को और हरी मिर्च को अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि उसका कच्चापन नहीं चला जाता तब तक। तो अभी ये सारी चीज़ें भून चुकी है। तो अभी हमें इसके अंदर मटकी ऐड करनी है। तो मटकी डालने के बाद में अभी हम इसको लगातार चलाते हुए भून कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम को लो पर ही रखा है और लो फ्लेम पे ही हमें इसको दो से तीन मिनट के लिए भून कर लेना है। ऐसा करने से इसकी टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो अभी हमें मटकी को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप लोग देख सकते हो मटकी का हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका है। तो अभी हमें इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करने हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, हमें इसके अंदर ज़्यादा भी मसाले ऐड नहीं करने। तो मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर लिया है वन टीस्पून जितना। हल्दी पाउडर डालेंगे हम इसके अंदर हाफ टी स्पून से भी थोड़ा सा कम। इसी के साथ में टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर और टेस्ट के लिए थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे। आप चाहो तो गरम मसाले को स्किप भी कर सकते हो। और अभी हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भूनेंगे। हमें इन मसालों का कच्चापन निकालना है।
तो फ्रेंड्स, अभी मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं तो अभी हम डालेंगे इसके अंदर फ्रेश हरा धनिया। और धनिया पत्ते डालने के बाद में अभी हम इसको फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो हमारी जो ये matki fry है वो बहुत खिली खिली सी बनी है। तो अभी हमें इसके ऊपर हल्के से पानी के छींटे डालने हैं। हमें इसके अंदर ज़्यादा भी पानी नहीं डालना, बस थोड़ी थोड़ी चार पांच बूंदें ऐसे करके डाल देनी है। ऐसा करने से जो हमारी मटकी है वो बहुत अच्छी तरह से कुक हो जाएगी। और पानी के छींटे डालने के बाद में अभी हम इसको ढककर पकाएंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स, अभी तीन मिनट हो चुके हैं और अभी हम इसका ढक्कन निकालेंगे और आप लोग देख सकते हो ये हमारी टेस्टी सी matki fry बनकर रेडी है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और जो बाजू में बेल आइकॉन आता है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स, लीजिए ये हमारी मटकी सर्व करने के लिए रेडी है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।